गुनिया ने की एक बार फिर से लक्समी के साथ बहुती घटिया हरकस समय पर आकर रिसी ने बचाया लक्समी को जिहाँ दोस्तों टीवी सेल भाग के लक्समी के आने वाले एपिसोड में आप देखेंगे लक्समी से मिलने के लिए जब रिसी लक्समी के कमरे में पहुचता है तब वो उसे सोते हुए देखकर उसके मूँ से कुछ बाते सुनता है इसमें लक्समी ये कह रही होती है कि तुम रिसी मलिसका से शादी कर लो उस वक्त रिसी जो है लक्समी की उन बातों को भी याद करता है जो कि लक्समी ने होली पर बोली थी उन बातों को याद कर के रिसी को लगता है कि मलिस्का ने साजिस की है इसलिए वो तुरंथ ये सवाल करने के लिए मलिस्का के पास पहुच जाता है मलिस्का की कबरे में ना मिलने पर रिसी जो है सोनल से पूछता है कि मलिस्का कहा है तब पीछे से मलिस्का आ जाती है रिसी जो है मलिस्का से अकेले में पूछता है कि तुम मेरे सर की कसम खाओ कि उस दिन हमारे बीट जो भी हुआ था वो तुम जूट कह रही हो पहले तो मलिसका जो है टाल मठोल करने लगती है लेकिन बाद में मलिसका कहती है कि लक्समी ने जो कहा वो सच कहा जिस पर रिसी को लगता है कि मलिसका साइद वही कहने वाली है जो मेरे कान सुनना चाते है किन मलिसका फिर से बातों को गुमा देती है कि उस दिन हमारे भी जो भी हुआ वो लक्षमी ने देखा था और मैं क्या इसके लिए तुम से जूट बोलूँगी कोई भी लड़की इसके लिए जूट नहीं बोल सकती उसके बात मलिसका जो है रिसी से सिंपती पाने के लिए उसके गले लगकर रोने लगती है जिस पर रिसी को लगता है कि साथ मलिसका का दिल मैंने फिर से दुखाया उधर मैच मेकर ने जो है नीलम को कोल करके बताया कि कल लक्ष्मी को लड़के वाले देखने के लिए आएंगे नीलम को ये सुनकर खुसी होती है कि लक्ष्मी से जान चुटेगी के बाद जब सभी लोग खाले की टेबल पर रिकठा हो जाते है तब फिर से लक्ष्मी को लेकर घरवाले बहस करने सुरू कर देते हैं जिसमें सोनिया आयूस और अहान तीनों बहस करते हैं उद सभी की बातों के बीच में वहाँ पर लक्ष्मी आ जाती है तब सोनिया कुछ कही रही होती है कि दादी उस पर एक ताना मारती है कि जिसका दिल काला उसे सब वैसे ही दिखाई देते हैं जिस पर सोनिया गुस्से में आकर पानी का जग उठाती है और लक्समी के ओपर फेकने कोसिस करती है लेकिन समय पर आकर रिसी उसे बचा लेता है ये देख कर सोनम मलिस्का की आखे भी खुली रह जाती है तो एक बार फिर से फूटेगा सोनिया के ओपर रिसी का गुस्सा तो दोस्तों आपको क्या लगता है कमेंट करके बताए जान करें पसंद आई को वीडियो को लाइक करें शेयर करें चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले थैंक्यू